तो आप जैसे कि हमें मुशीन इंस्टोल कर दिया तो आप देखोगे कि यहां पर एक प्रॉब्लम है तो यह आ रहा है अगर हम कैफ्चर करते हैं तो यह माउस जो इसके अंदर चला गया और बाहर वह हमें नहीं दीख रहा है तो हमें इसके लिए क्या करना पड़ता है राइ करोगे तो यह आपको option भी देदेगा और नहीं तो आप जो है capture करो और माइक कम्पूटर में आप जाओगे और यहां पर इस PC के यहां पर शो करेगा और आप जो है enter करोगे और यहां पर यह आप जो है run कर दोगे ठीक है 64 यह जो भीन मेंसे कोई भी आप रन कर सकते कोई प कुछ नहीं करना खाली install कर देना और उसके बाद यह जो है restart मांगेगा और सेम चीज हमें कहां पर करने है इस पर टरस्ट कर दीजिए and install और यह जैसे install होगा machine restart हो जाएगी ठीक है इसको restart करने के बाद जो है हम सर्वर पर भी सेम चीज करेंगे क्योंकि हमें चाहिए कि हम यह नॉर्मल ही हम इस पर काम करता है ठीक है तो रिबूट नाओ इसको हम रिपूट कर देते हैं और मैं इसको release करता हूं माउस को और सर्वर के उपर हम जाते हैं सेम चीज सर्वर के उपर capture डिवाइस में हम जाए ना तो मैं controlled प्रेस करेंगे दिवाइस इंसेत्ट मैंने किया फिर controlled में प्रेस करता हूं हां मैं video बणा हूं video बणा हूं तो सेम चीज मैं मैं कम्पूटर में जाता हूं और इंस्टोल करता हूं यहां पे भी कि अभी माउस मेरे को यूज करने है अधरा प्रोब्लम हो रहा है तो उसके बाद मैं आप जाता हूँ एक प्रेटिशर देश्पीसी और इस्टॉब सेम चीज़ आपको पर लिए नेक्स्ट यह कंप्लीट लैब है कि सारी चीज़े प्रोसेस वाइज ही मैं करूँ आप प्रेनिंग जैसे रहती है वो चीज मैं परने वाला हूँ यह अपनी मशीन विंडोस चैन ओन हो गई है और अभी एक सेकेंद इसमें कर लेते हैं बहले कैप्चर नेक्स्ट इंस्टॉल फिर उसके बाद हमें यह कंट्रॉल प्रेस करने की जरूत नहीं पड़ेगी इसमें ठीक है बिंदास चलेगा में अगर आप वर्चुल बोक्स यूज करते हैं तो आपको इस चीज से आवेर होंगे और इसके बाद फिर हम जो है इंस्टॉलेशन सेट अप मैं आपको करके दिखाऊंगा ठीक है मैं जैसे करने होते हैं चीजे करने होते हैं बहुत एडवांस लेवल तक मैं इसको लेकर जाऊंगा आप फिकर माप रहे हैं ठीक है इसमें भी इंस्टॉल हो गया है और सेट टूगो एक बार इसको रिबूट कर दें अब इ आपको कोई ऐसा तीन-पांच करने की दुरूटकुर मही है से अम्यश सेंटिंग्स रहे हैं रहेगी वह में जोकी हम मैं स्टार्ट करेंगे के खिर हमारी इंस्ट्री surprस स्ट था चुट्यूत एक जो है इंस्टोर करनी है सीडी और उसके बाद देखिए आपकी मसीन जो है आप प्रोपर एक्सेस कर पाऊगे कोई दिक्कत नहीं आएगी ठीक है जी तो तनीक वेट कर लेता है थोड़ा से पहुज कर लेता हूं मैं वीडियो तो वैस यह हो गया है यह स्क्रीन तब इसलिए आती है कि जब यह काम कर रहा हुता है और करमी बहुत हो रखिए इस वज़े से जो मसीन बहुत जल्दी हीट हो रही है मेरी अब यहां पे इसी तो है नहीं तो पंखा चलाऊंगो तो फिर जो है तोड़ा माइक में प्रोब्लम आती आएगी अपको एक सेगें ठीक है तो अ हो गया मैं इसमें लोगिन करता हूँ तो जैसे मैं लोगिन करूंगा तो स्क्रीन जो है कम्प्लीट आ जाएगी पी अ जगला तो लोग आड़ी और इट विल टेक फ्यू सेकेंड्स और उसके बाद आल इस वाज़े अ थीक है मैं देखें प्रोपर यह भी फूल स्क्रीन हो जाएगी कोई सुनी है जैसे में जो स्थैन अपना हो गया तो यह भी कम्प्लीट हो जाएगी तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट में जैसे मैंने बोला कि कुछ सेकेंड यह टाइम लेती है तो इंस्ट्रॉल हो गया है और भाई अब हम आगे कंफिगेशन हमारी जो है अब हम लेमनिंग पाद स्टार्ट करेंगे विल्डू सर्वर के उपर तो वेलकम तो माई ट्रेनिंग सेशन थैंक्यू सो मुच बेंग विद मी एंद छिन नेक्स वीडियो बाई बाई